गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग हिंदी वन में पाठ नौ, क्रिया पढ़ेंगे। क्रिया का अर्थ क्या होता है? क्रिया का अर्थ होता है काम, जिसे हम लोग इंग्लिश में क्रिया को क्या कहते हैं? Verb. Doing words doing words are called verb. उसी तरह हिंदी में जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए, उसे हम क्या कहते हैं? क्रिया। आइए इसे कुछ उदाहरण द्वारा समझते हैं। मैदान में पेड़ के नीचे एक गेंद पड़ी थी। इस वाक्य में पड़ी थी क्या है? क्रिया है। उसी तरह पास ही एक पत्ता भी गिरा हुआ था। गिरा हुआ था क्या है? क्रिया है। तेज हवा चल रही थी। चलना भी क्या है? चल रही थी क्या है? क्रिया है। गेंद पत्ते से बोली, आओ दौड़ लगाएँ। पत्ता बोला, तुम तो तेज भागती हो, मैं हार जाऊँगा। गेंद हँसी। वह बोली, आओ दौड़े। दोनों दौड़ने लगे। गेंद से लुढ़का ही न गया। पत्ता हवा के झोंके के साथ उड़ा और दूर जा गिरा। पत्ता ज़ोर से हंसा। गेंद उदास थी। वह बोली, तुम जीत गए। इस वाक्य में पड़ी थी, गिरा हुआ था, चल रही थी, बोली, बोला, भागती हूँ, हँसी, दौड़ने लगे, उड़ा, गिरा, हंसा, बोली, ये सब क्या है? पत्ते और गेंद के द्वारा किया गया बहुत सा काम है। इसी, इसे ही हम क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं।
पत्ते और गेंद ने बहुत से काम किए, जैसे पड़ा होना, गिरा होना, बोलना, दौड़ना, भागना, हंसना, उदास होना, गिरना, जाना आदि। ये सब काम ही क्या कहलाती है? क्रिया कहलाती है। तो इस तरह बच्चों, क्रिया क्या है? जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पाया जाए, उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया किसे कहते हैं? जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पाया जाए, उन्हें क्रिया कहते हैं। या कह सकते हैं, जिन शब्दों से किसी काम का करना या होने का बोध हो, उसे क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर दो वाक्य है। लड़का लिख रहा है, अध्यापिका पढ़ा रही है। दो चित्र हम लोग देख रहे हैं। एक में क्या है? लड़का लिख रहा है। दूसरे चित्र में क्या है? अध्यापिका पढ़ा रही है। तो लिख रहा है और पढ़ा रही है, ये दोनों क्या है? क्रिया है। ये क्रिया कौन कर रहा है? लिखने का काम कौन कर रहा है? लड़का कर रहा है। पढ़ाने का काम कौन कर रही है? अध्यापिका कर रही है। तो लड़का और अध्यापिका, ये क्या है? कर्ता। इन्हें हम क्या कहेंगे? कर्ता। क्यों कहेंगे कर्ता? क्योंकि ये क्रिया कर रही है, ये काम कर रही है। तो क्रिया करने वाला क्या कहलाता है? कर्ता। क्रिया करने वाला क्या कहलाएगा? कर्ता। तो ऊपर के वाक्य में लड़का लिख रहा है, कौन होगा कर्ता? लड़का, क्योंकि वही काम कर रहा है। दूसरे वाक्य में अध्यापिका पढ़ा रही है, पढ़ाने का काम कौन कर रही है? अध्यापिका। इसलिए अध्यापिका क्या होगी? कर्ता। ठीक है? तो क्रिया करने वाला क्या कहलाएगा? कर्ता। अब आइए क्रिया के प्रकार। कुछ क्रिया बच्चों क्या होती है? खुद ब खुद होती है। जैसे नदी बह रही है, नदी क्या कर रही है? बहना, बहना क्या है? उसकी क्रिया है, उसका काम है। तो ये स्वतः होती है, इसे किया नहीं जाता। लेकिन जब हम चलते हैं, पढ़ते हैं, तो ये काम क्या है? किसी के द्वारा किया जाता है। तो कुछ क्रियाएँ स्वयं होती है, खुद होती है, अपने आप होती है। जैसे नदी बह रही है, हवा चल रही है, आकाश में तारे चमक रहे हैं। तो ये क्रिया क्या होती है? खुद ब खुद होती है। लेकिन कुछ क्रिया क्या है, हम लोग खुद करते हैं, जैसे सोना, रोना, खाना, नाचना, काटना। ये क्रियाएँ क्या होती है? किसी के द्वारा की जाती है। और कुछ क्रियाएँ क्या होती है? खुद ब खुद होती है, जैसे हवा चल रही है तो यहाँ पर हवा का चलना क्या होता है? स्वतः होता है, खुद होता है। आकाश में तारे चमक रहे हैं, जो चमकना होता है वो क्या होता है? खुद होता है। इसलिए कुछ क्रियाएँ हम खुद करते हैं और कुछ क्रियाएँ खुद होती है और कुछ क्रियाएँ की जाती है। ठीक है, अब आइए क्रिया के भेद। क्रिया के कितने भेद होते हैं? क्रिया के दो भेद होते हैं। कौन कौन? पहला सकर्मक क्रिया, दूसरा अकर्मक क्रिया। अब सकर्मक क्रिया देखिए नाम से ही पता चलता है, सकर्मक, जिसके साथ कर्म जुड़ा हो। सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जिसके साथ कर्म जुड़ा हो। कर्म क्या है? काम है। अब देखिए इसको हम हम लोग एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर चित्र में क्या दिया हुआ? यश जलेबी खा रहा है। यश क्या है यहाँ पर? काम करने वाला, कर्ता। खा रहा है क्या है? इसकी क्रिया। और जलेबी क्या है? इसका कर्म। तो जिस वाक्य में कर्म हो सकर्मक, तो वो क्रिया क्या कहलाती है? सकर्मक। तो जैसे इस वाक्य में कर्ता क्या है? कौन है? यश। उसका कर्म क्या है? जलेबी, क्योंकि वो जलेबी खाने का काम कर रहा है। उसकी क्रिया क्या है? खा रहा है। तो जिन वाक्यों में कर्म हो वो क्या कहलाता है? सकर्मक क्रिया। उसी तरह देखिए दूसरा वाक्य क्या है? रीना सितार बजा रही है। रीना क्या है? कर्ता। बजा रही है क्या है? कर्म, सॉरी क्रिया। और सितार क्या है? उसका कर्म, वो काम, क्या काम कर रही है? सितार बजाने का। तो ऐसे वाक्य क्या कहलाते हैं? सकर्मक क्रिया। इस वाक्य में कर्ता क्या है? कौन है? रीना। कर्म क्या है? सितार। तथा क्रिया क्या है? बजा रही। तो इस तरह सकर्मक क्रिया किसे कहेंगे? जिस क्रिया में कर्म होता है वह सकर्मक क्रिया कहलाती है। हमेशा नाम से ध्यान रखोगे, सकर्मक मतलब जिसके साथ कर्म जुड़ा हुआ हो। तो जिस क्रिया में कर्म हो या कर्म होता है वह क्रिया क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया कहलाती है। अब आइए इसके दूसरे भेद दूसरे भेद, दूसरा भेद क्या है? अकर्मक क्रिया। अकर्मक, जिसके साथ कर्म नहीं होता है। जिस क्रिया में कर्म नहीं होता है, वो क्रिया क्या कहलाती है? अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे कबूतर उड़ रहे हैं। कबूतर क्या है? कबूतर क्या है? कर्ता। उड़ रहे क्या है? क्रिया। इसमें इसका कर्म नहीं है। तो ऐसी क्रिया क्या कहलाती है? अकर्मक क्रिया। उसी तरह क्या है? कबीर नाच रहा है। कबीर क्या है? कर्ता। नाच रहा है क्या है? क्रिया। इसमें भी कर्म नहीं है। तो जिस क्रिया में कर्म न हो तो वो क्रिया क्या कहलाती है? अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे इस वाक्य में क्या है? कबूतर उड़ रहा है में कर्ता क्या है? कबूतर। क्रिया क्या है? उड़ रही है। इसमें कर्म नहीं है। उसी तरह इस वाक्य में कर्ता है कबीर तथा क्रिया है नाच रहा है। इसमें भी क्या है? कर्म नहीं है। तो ऐसी क्रिया क्या कहलाती है? अकर्मक क्रिया कहलाती है। अतः हम कह सकते हैं, जिस क्रिया में कर्म नहीं होता है, वह अकर्मक क्रिया कहलाती है। बच्चों, क्रिया के कितने भेद हो गए? क्रिया के दो भेद हो गए, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। जिस क्रिया में कर्म होता है, वो क्रिया क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया। और जिस क्रिया में कर्म नहीं होता है, वो क्रिया क्या कहलाती है? अकर्मक क्रिया। ठीक है बच्चों, ये थे क्रिया के, क्रिया की परिभाषा और क्रिया के भेद। आप लोग इसे क्या करिएगा? पढ़िएगा और इसकी परिभाषा याद करिएगा। मुझे उम्मीद है आपको क्रिया समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।